प्यारे बच्चों, careerjunction के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, पिछली क्लास में हमने चर्चा की थी संधि चैप्टर की और संधि के विषय में हमने कुछ बेसिक चीजें आपको बताई थी। उसमें हमने आपको संधि को बताया था कि संधि तीन प्रकार की होती है। सबसे पहली संधि हमने आपको बताया स्वर संधि, दूसरी संधि व्यंजन संधि और तीसरी विसर्ग संधि। और पिछली ही क्लास में हमने आपको स्वर संधि को पहचानने के ट्रिक्स बताए। उसी में हमने आपको 11 स्वर को तीन भागों में विभाजित करने का तरीका भी बताया। तो हम आशा करेंगे, हम आशा करते हैं कि आप हमारी पिछली क्लास देखे होंगे और पिछली क्लास में जो स्वर को तीन भागों में डिवाइड किया गया था, जाहिर है आप पढ़े होंगे। तो क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्वर संधि के लिए स्वर का होता है और हमने आपको तीन भागों से बताया था, वन प्लस टू करके बताया था, वन प्लस थ्री करके बताया था, टू प्लस असमान कर, करके बताया था और थ्री प्लस असमान स्वर करके बताया था। तो चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं कि वन प्लस टू क्या होता है, वन प्लस थ्री क्या होता है, टू प्लस असमान स्वर क्या होता है और थ्री प्लस असमान स्वर क्या होता है। और सबसे पहले स्वर संधि को हमने पांच भागों में विभाजित किया। सबसे पहली जो संधि थी हमारी वो दीर्घ स्वर संधि थी और दीर्घ स्वर संधि में ही हमने बताया था कि जब दो समान आपस में मिलते हैं तो उनका रूप दीर्घ हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चे? उनका रूप दीर्घ हो जाता है। और वन प्लस टू हमने गुण संधि बताया था, वन प्लस थ्री हमने वृद्ध संधि की चर्चा की थी और टू प्लस असमान स्वर यण संधि की चर्चा की थी और थ्री प्लस असमान स्वर अयादि संधि की। वही हमने आपको ये पांचों स्वर संधियां जो हैं इनके सूत्र बताए थे। सबसे पहली संधि दीर्घ अकः सवर्णे दीर्घा, क्या बताया था? अकः सवर्णे दीर्घा। दूसरा सूत्र है आदगुणा। तीसरा सूत्र है आपका वृद्धिरेचि, जो वृद्धि संधि का है। और चौथा जो यण संधि है उसका सूत्र था इको यणच। पांचवा अयादि संधि, और अयादि संधि थोड़ा कठिन है लेकिन आप अगर साथ में बोलेंगे ज्यादा समझ में आएगा। एचओ ऐ या वा वाह, अचो ऐ या वा वाह, ये अयादि संधि का सूत्र है। तो चलिए आज हम इन पांचों स्वरूप जो संधि हैं इनके कुछ रूल्स पढ़ते हैं, कुछ नियम पढ़ते हैं और वही तीन विभाजन से आपको इनके सारे रूल पता हो जाएंगे। तो सबसे पहली जो स्वर संधि है हमारी वो दीर्घ स्वर संधि है। थोड़ा विस्तृत पढ़ते हैं आज हम इसके बारे में। जो हमारी सबसे पहली जो संधि है वो है दीर्घ स्वर संधि। बच्चे कौन सी संधि है? दीर्घ स्वर संधि। थोड़ा आज हम लिख लेते हैं। जो पहला स्वरूप था, जो दूसरा विभाजन था, जो तीसरा था, पहला का स्वरूप हमने छोटा आ और बड़ा आ लिखा था, दूसरा लिखा था छोटी ई बड़ी ई और छोटा ऊ और बड़ा ऊ और हमने लिखा था अरी। तीसरा था ए था, ऐ था और ओ था और क्या था? औ था। यहीं से आपके सारे रूल्स पता चल जाएंगे कि कौन सी संधि के कितने रूल आपको पढ़ने हैं। इस तरह से हमने पिछली क्लास में बताया ही था कि इस तरह से आपको इनका विभाजन करता है। तो समान मिलने पर दीर्घ आप लिख सकते हैं, इसमें मिलेंगे हमेशा दो समान स्वर, इसमें हमेशा मिलेंगे दो समान स्वर। जब दो समान स्वर आपस में मिलेंगे तो हमेशा उनका रूप क्या होगा? दीर्घ होगा।
दो समान, ये भी समान है, ये भी समान है, इसके भी समान अगर कोई होगा तो समान दीर्घ ही बनाएगा। तो पहला रूल एक हो गया, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो दीर्घ स्वर संधि के आपके कितने रूल हो जाएंगे? चार रूल हो जाएंगे। कितने रूल हो जाएंगे? चार रूल, मात्र चार। वैसे अगर देखा जाए तो आपके रूल और बढ़ सकते हैं, लेकिन थोड़ा हम संक्षिप्त में लेके चलेंगे, ज्यादातर एग्जाम्पल करवाया जाए तो ज्यादा उचित होगा। तो सबसे पहला जो स्वरूप है लेके चलते हैं समान का ही। तो सबसे पहला दीर्घ स्वर संधि का जो रूल होगा वो आपका होगा छोटा आ या बड़ा आ प्लस छोटा आ या बड़ा आ। ये हमेशा चाहे जिस कंडीशन में मिलेंगे इनका रूप हमेशा दीर्घ होगा। क्यों? क्योंकि छोटा आ प्लस छोटा आ होगा तब भी बड़ा बनाएगा, छोटा आ प्लस बड़ा आ होगा तब भी बड़ा आ बनाएगा, या बड़ा आ प्लस छोटा आ होगा तब भी बनाएगा, और बड़ा आ प्लस बड़ा आ होगा तब भी बड़ा बनाएगा। यानी देखा जाए तो चार कंडीशन होंगी। कितनी कंडीशन होगी? चार कंडीशन। हम आपको चारों के एग्जाम्पल बताएंगे, लेकिन हमने इन चारों कंडीशनों को एक कंडीशन में रख दिया है। बस थोड़ा अगर एकाग्र होकर आप देखेंगे तो इन चारों कंडीशनों को हमने एक स्वरूप में डिवाइड कर दिया है। तो इससे संबंधित अगर हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं तो चारों कंडीशन की एग्जाम्पल हम देते हैं। तो सबसे पहला जो स्वरूप होगा आपका, सबसे पहला जो स्वरूप होगा वो आपका होगा महाशय। जो दूसरा होगा वो होगा देवालय। तीसरा जो होगा वो होगा आपका देवार्चन। और जो चौथा होगा वो आपका होगा विद्यार्थी। वो आपका क्या होगा? विद्यार्थी होगा। तो इस तरह से देखा जाए तो इसका जो स्वरूप टूटेगा ये आपका हो जाएगा महा प्लस आशय। क्या हो जाएगा? महा प्लस आशय हो जाएगा। और जो अगला बनेगा देव प्लस आलय होगा। तोड़ना कैसे सीखना है आपको? देखिए, जैसे महाशय लिखा है तो आप दिमाग में एक बात बैठाइए कि महाशय का मतलब होता है जो महान आशय हो। तोड़िए, महान आशय महाशय, तो महान शब्द को हम महाशय लिख लेते हैं और आशय, यानी अगर आपको जब आप किसी शब्द को तोड़ें और उसके सार्थक शब्द को जिस दिन आपको लिखना आ जाएगा उस दिन आप संधि तोड़ना जान जाएंगे। तो जैसे महा से हमने महा लिख लिया, महान से, और आशय, आशय इसी तरह लिखा जाएगा। देखा जाए आशय मान लेते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि सर यहाँ हम छोटा आ भी लिख सकते हैं या बड़ा, तो देखा जाए हमने पहले बताया है, जैसे एक शब्द देव हो गया, आलय हो गया, और देव और अर्चन, ऐसे विद्या प्लस अर्थी होगा। तो देखा जाए तो सबसे पहला, जैसे कुछ लोग कहते हैं कि आशय एक तरीके इस तरह से और एक तरीके से इस तरह से भी लिख दिया जाए, छोटा आ से आशय लिख दिया जाए, छोटा आ से आशय। अब दिमाग में बात आपको देखना है, आशय ये है और ये आशय, ये आशय लिखा, ये क्या लिखा, आशय, ये आशय है, ये आशय। अच्छा, हम तो व्यवहारिक में जब क्लास में पढ़ाते हैं तो हम तो व्यवहारिक में पूछते हैं बच्चों से कि ये बताइए आप कि इस आशय में और इस आशय में कौन सा आशय अच्छा लग रहा है, कौन सा आशय अच्छा लग रहा है बच्चे? देखो ये वाला अच्छा लग रहा है कि ये वाला अच्छा लग रहा है। तो जो वाला आशय अच्छा लगे, अच्छा का मतलब ये होता है जो शुद्ध लिखा हुआ हो वही हमारा सबसे उचित होगा, वही सही होगा। यानी ये आशय अच्छा लग रहा है, ये आशय अच्छा लग रहा है, ये आशय शुद्ध है, तो इस आशय को हम लेकर चलेंगे। तो इसका जो सही स्वरूप होगा वो होगा महाप्लस आशय होगा। क्या होगा? महाप्लस आशय होगा। अब देखिए देवालय लिखा है, देवालय, तो देवालय का जो स्वरूप होगा वो देव प्लस आलय हमने बताया। तो देव प्लस, क्योंकि देवा का आलय नहीं होगा, देवालय जहां देवों का के रहने का स्थान होता है, देवों के लिए जो घर होता है उसे देवालय कहा जाता है। तो वहां देव रहते हैं, ना कि देवा। देखिएगा देवा की अदालत वाला मत समझिएगा कि वो वाले देवा यहाँ हैं, वो वाले देवा यहाँ नहीं है। यहाँ कौन है? देव हैं, अर्थात ईश्वर है। तो देव अच्छा होगा कि देवा अच्छा होगा? तो देव अच्छा होगा। और आलय, आलय भी एक तरीके से और आप लिख सकते हैं आलय। मान लेते कुछ लोगों के दिमाग में बात बैठे कि सर यहाँ छोटा आ या बड़ा आ दोनों हो सकता है, तो हमने दोनों से लिख दिया।
एक बड़ा छोटा आ से लिख दिया और एक बड़ा आ से लिख दिया, तो कौन अच्छा लग रहा है? बड़ा आ वाला आलय अच्छा लग रहा है कि छोटा वाला? तो देखा जाए तो जो शुद्ध होगा बड़ा आ वाला आलय ही होगा। तो जो शुद्ध होगा उसी को हम लिखते हैं, ये हो जाएगा आपका देव प्लस। केवल दिमाग में आप तोड़ना सीखे, पहले आप शब्द को तोड़ना सीखिए, दिमाग में गलत ही तोड़िए लेकिन तोड़िए, हमारा मतलब है आप तोड़िए। और जब आप शब्द को तोड़ना जान जाएंगे तब आप जान जाएंगे कि कौन सा शब्द सही लिखा है या शुद्ध लिखा है और कौन सा शब्द क्या लिखा है, अशुद्ध लिखा है। तो ध्यान में रखिएगा। तो क्या होगा? देव प्लस आलय होगा, यानी अलय नहीं होगा। बच्चे अलय नहीं होगा। अगला देखा जाए, जो देवार्चन लिखा है तो यहां भी टूटेगा, जाहिर है अब आप जान चुके होंगे, देव होगा और आर्चन नहीं होता, क्या होता है? अर्चन होता है। देव प्लस क्या होगा? अर्चन होगा, देवार्चन हो जाएगा। और विद्या क्या होगा? विद्या प्लस क्या होगा? अर्थी। विद्या प्लस अर्थी होगा। अब कुछ लोग ये वाली अर्थी जान लेते हैं कि वो वाली अर्थी, विद्या, विद्या की अर्थी उठने वाली बात करने लगते हैं। तो इस अर्थी का मतलब होता है ग्रहण करने वाला। इस अर्थी का मतलब बच्चे क्या आप बताएंगे? ग्रहण करने वाला। क्या बताएंगे? ग्रहण करने वाला बताएंगे। क्या बताएंगे? ग्रहण करने वाला। यानी विद्या को जो ग्रहण करे वही क्या होता है? विद्यार्थी। तो विद्या शुद्ध लिखा है और ये वाली आपकी अर्थी होगा। तो विद्या प्लस अर्थी यानी विद्या को ग्रहण करने वाला वो होगा आपका विद्यार्थी। चलिए एक एग्जाम्पल और आपको बताते हैं इससे। लिखा है वेदांत। वेदांत तोड़िए दिमाग में, दिमाग में अपने तोड़िए। बस वेद का क्या है? अंत है। वेद का क्या है? अंत है। तो अगर छोटा आ में तोड़ेंगे तो वेद लिखेंगे और बड़ा आ में तोड़ेंगे तो क्या लिखेंगे? वेदा लिखेंगे। क्या लिखेंगे? वेदा। तो बच्चे कौन सा अच्छा लग रहा है? वेदा अच्छा लग रहा है कि वेदा अच्छा लग रहा है? यानी शुद्ध वेद है। शुद्ध क्या है? वेद है। तो हम वेद ही लिखेंगे। क्या लिखेंगे? वेद। और प्लस वेद का क्या है? अंत है। जाहिर है आप अंत लिखना जानते होंगे। तो वेद प्लस अंत हो जाएगा क्या? वेदांत। थोड़ा हम अपने रूल की चर्चा करते, हमने चार कंडीशन बताई थी आपको। देखा जाए सबसे पहला जो स्वरूप है पूर्व पद की अंतिम ध्वनि। कल हमने चर्चा किया था कि जब पूर्व पद की अंतिम ध्वनि का मेल अंतिम पद की पूर्व ध्वनि से होता है और जो उनसे विकार उत्पन्न होता है वह विकार क्या कहलाता है? संधि कहलाता है। तो जाहिर है चर्चा करते हैं। यहां पर आपका पूर्व ध्वनि, पूर्व पद की अंतिम ध्वनि बड़ा आ है और अंतिम पद की पूर्व ध्वनि क्या है? बड़ा आ है। दो समान मिले, दो समान मिले तो उनका रूप क्या होगा? दीर्घ ही होगा। यानी एक बड़ा आ ये और एक बड़ा आ ये मिलकर इनका रूप क्या हो गया? दीर्घ हो गया। एक कंडीशन ये हो गई। दूसरा महाशय है, सॉरी दूसरा है आपका देवालय है। तो अगर देखा जाए तो देव में पूर्व पद की अंतिम ध्वनि आपकी क्या है? छोटा आ है। और अंतिम पद की पूर्व ध्वनि आपकी क्या है? बड़ा आ है। तो इनको समान ही मान के मान के चले हम। हमने हमेशा बताया है कि इनको इनको समान मान के चलना है, इसीलिए हमने इनको एक खाने में बंद किया है। दूसरी कंडीशन हो गई। एक कंडीशन देखा जाए अगला, देवार्चन। क्या लिखा है? देवार्चन यानी देव और प्लस क्या होगा? अर्चन होगा। देव प्लस क्या होगा? अर्चन होगा। यानी सॉरी मात्रा बतानी थी, देव प्लस अर्चन लिख चुके हैं। तो देव यानी पूर्व पद की अंतिम ध्वनि आपकी क्या होगी? छोटा आ होगी। और अंतिम पद की पूर्व ध्वनि भी आपकी क्या होगी? छोटा होगी। ये बताइए दो समान मिले कि नहीं मिले? इनका रूप क्या हो गया? दीर्घ हो गया। इनका रूप क्या हो गया? दीर्घ हो गया। और अगला जो स्वरूप है विद्यार्थी, विद्या प्लस अर्थी, यानी पूर्व पद की अंतिम ध्वनि बड़ा आ है और अंतिम पद की पूर्व ध्वनि बड़ा आ है, सॉरी छोटा आ है। दो समान मिल गए, इनका रूप क्या बन गया? दीर्घ बन गया। सेम वही कंडीशन, पूर्व पद की अंतिम ध्वनि छोटा आ, अंतिम पद की पूर्व ध्वनि छोटा आ, दो समान मिल गए, इनका रूप क्या हो गया? दीर्घ हो गया। यानी पहली कंडीशन देख लीजिए, छोटा आ प्लस छोटा आ की एक कंडीशन हो गई, दूसरा एक छोटा आ बड़ा आ की हो गई। हमने छोटा आ और बड़ा आ की भी कंडीशन आपको बताई, बड़ा आ और प्लस छोटा आ की भी कंडीशन हमने आपको बताई, और बड़ा आ प्लस बड़ा आ की कंडीशन हमने आपको बताई। इस तरह से इसके भी चार कंडीशन, इसकी भी चार कंडीशन और इसकी भी चार कंडीशन। तो इस तरह से देखा जाए तो चार कंडीशन ही होगी, लेकिन इन चारों को हम एक में ही समाहित कर लेते हैं और इनसे संबंधित जो हमारे एग्जाम्पल है उनको हम पढ़ते चलते हैं। तो पहला स्वरूप आपको ये था। अब जो दूसरा रूल है वो आपका ये होगा, तीसरा ये होगा और चौथा ये। तो जानते ही हैं एग्जाम्पल कम रहेंगे क्योंकि क्लास ज्यादा लंबी हो जाएगी। तो जो पहला स्वरूप है, पहला जो स्वरूप है, इसलिए हमने थोड़ा इसको विस्तृत समझा दिया है। तो चलिए दूसरा रूल, चलिए बच्चे दूसरे रूल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा रूल, तो दूसरा रूल आपका ये हो जाएगा, छोटी ई या बड़ी ई प्लस छोटी ई या बड़ी ई, दो समान मिल गए, इनका रूप हमेशा आपका क्या हो गया, दीर्घ हो गया। ये दूसरा रूल। इससे संबंधित एग्जाम्पल देखा जाए तो जो सबसे पहला एग्जाम्पल है, मान लेते हैं कपीश्वर। कपीश्वर, अगला है नदीश। कपीश्वर है और अगला क्या है, नदीश है। ऐसे आप लिख सकते हैं, कपीस लिख सकते हैं, ऐसे आप रबीस लिख सकते हैं। कल बताया ही है हमने, कल हमने बताया ही है कि अगर शब्द के मध्य में बड़ी की मात्रा है तो कौन सी संधि होगी, दीर्घ ही होगी। तो कपीश्वर के लिए देखा जाए, जो कपि के ईश्वर है, जो कपियों के क्या है, ईश्वर है, वो आपके क्या हो जाएंगे, कपीस। अर्थात आपको कपि अच्छे तरीके से लिखना आता हो, शुद्ध लिखना आता हो तो कपि, क्योंकि पूर्व पद क्या होगा, छोटी ई या बड़ी ई, तो छोटी ई वाला ही शुद्ध होगा तो कपि होगा, और ईश्वर छोटी ई वाला सही होगा, बड़ी वाला यानी बड़ी वाला, ये कपि प्लस क्या हो जाएगा, ईश्वर। सेम कंडीशन, ये नदी के क्या है, ईश है, तो नदी को छोटी ई से नहीं लिखा जाएगा, बड़ी ई से लिखा जाएगा। और ईश तो आप जानते ही हैं कि बड़ी की मात्रा से ही लिखा जाएगा, नदीश। और कपीस वही सेम, कपि और प्लस क्या हो जाएगा, ईश हो जाएगा, कपि प्लस ईश। और ऐसे आपका रवीश यानी रवि और प्लस क्या होगा, ईस होगा। रवि प्लस क्या होगा? ईस होगा। अब देखिए पूर्व पद की अंतिम ध्वनि क्या है? छोटी ई, और अंतिम पद की पूर्व ध्वनि क्या है? बड़ी ई। तो इस तरह से जब छोटी ई का मेल बड़ी ई से होगा तो क्या बनेगा? बड़ी ई ही बनेगा। क्या बनेगा? बड़ी। ऐसे देखा जाए तो आपका जब बड़ी का मेल बड़ी ई से होगा तो क्या बनेगा? बड़ी ई ही बनेगा। ऐसे जब छोटी ई का मेल बड़ी से होगा तो ये भी बड़ी ई बनेगा। ऐसे जब छोटी ई का मेल ही किससे? बड़ी ई से, तो बनेगा बड़ी से। यानी चार कंडीशन है, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो इस तरह से ये चार एग्जाम्पल इसके हैं। तो समान मिले आप हमेशा क्या बनाइए? दीर्घ। बस थोड़ा ध्यान में रखिएगा कि जितने सार्थक शुद्ध शब्द लिखना, तोड़ने के बाद जितना शुद्ध शब्द लिखना जानेंगे आप उतने ज्यादा उचित होगा। अब देखिए जो अगला रूल है हमारा, अगला रूल छोटा ऊ और प्लस छोटा ऊ का है। तीसरा जो रूल है वो छोटा ऊ या बड़ा ऊ प्लस छोटा ऊ या बड़ा ऊ, फिर क्या बनाएंगे? बड़ा ऊ बनाएंगे। यानी जो तीसरा रूल हुआ, दो समान मिल गए, इनका रूप क्या हो गया? दीर्घ हो गया। ऐसे इसका एग्जाम्पल देखा जाए तो इसका एग्जाम्पल है वधूर्मी। क्या है? वधूर्मी है। ऐसे इसका है सरयूर्म है। ऐसे वधूत्सव है। ऐसे क्या है? वधूत्सव है। तो देखा जाए लिखा है भूधर्य है। तो इस तरह से देखा जाए क्योंकि आपको बड़ाऊ की मात्रा मिल रहा है इसलिए आपका क्या होगा? दीर्घ। तो वधूर्मी में देखा जाए अब आपको वधु लिखना आता हो, वधु की क्या है? उर्मी है। तो अगर देखा जाए तो वधु लिखना आपको सही आना चाहिए, यानी बड़ा उ की मात्रा वाला वधु जो होगा वही सही होगा शब्द, और प्लस उर्मी जो होगा उसमें आपको बड़ा उ की मात्रा लिखना पड़ेगा, क्योंकि उर्मी का मतलब ही होता है लहर। अगला देखा जाए सरयूर्म, अब आपको सरयू लिखना आना चाहिए क्योंकि ये सरयू प्लस उर्मी, उर्म का मतलब लहर होता है। तो सरयू प्लस ऊर्म आना चाहिए लिखना शुद्ध आपको। ऊर्मी, ऊर्मी का मतलब ही क्या होगा? लहर होगा। ऐसे वधूत्सव कैसा उत्सव है? वधु का उत्सव है। वधु का उत्सव या वधु के लिए उत्सव बड़ा ऊ होगा। उत्सव में आप जानते हैं छोटा ऊ की मात्रा होगी। किसकी मात्रा होगी? छोटा ऊ की। और भूधर लिखा गया है, भू प्लस उद्धर होता है। ठीक, देखिएगा भू प्लस उधर, ये आपके स्वरूप है। अब देखिए बस वही चीजें हैं, आप ध्यान रखिएगा। पूर्व पद की अंतिम ध्वनि क्या है? बड़ा ऊ है, और प्लस अंतिम पद की पूर्व ध्वनि क्या है? बड़ा ऊ। समान मिल रहे हैं इसलिए इनका रूप क्या होगा? दीर्घ होगा। ऐसे सेम, क्योंकि बड़ा ऊ मिल रहा है किससे? बड़ा ऊ से, ये आपका क्या हो जाएगा? बड़ा ऊ ही बन जाएगा। और इसका स्वरूप देखा जाए तो बड़ा ऊ किससे मिल रहा है? छोटा ऊ से, इसका भी रूप क्या होगा? बड़ा ऊ ही होगा। ऐसे बड़ा ऊ ही किससे मिल रहा है? छोटा ऊ से, इसका रूप क्या होगा? बड़ा ऊ होगा। यानी इस तरह से आप देख सकते हैं इसके एग्जाम्पल वधूर्मी, सरयूर्मी, वधुत्सव और भूधर्य देख सकते हैं। तो ये हमारा तीसरा रूल, क्योंकि इस तरह से आप याद कर सकते हैं, एक रूल ये हो गया, दूसरा ये हो गया और तीसरा ये। अब हम अगला रूल चलते हैं, चौथा रूल चलते हैं। कौन सा चौथा रूल है? चौथा रूल आपका है, यही बता देते हैं। चौथा रूल आपका जो रहेगा वो केवल री का रहेगा। तो री और प्लस री ये बनाएंगे क्या? दीर्घ। री प्लस री ये क्या बनाएंगे? दीर्घ, क्योंकि दो मिलेंगे दीर्घ मिलेंगे। ये री आपको पढ़ने को मिलेगी संस्कृत में, संस्कृत में पढ़ने को मिलती है, यहाँ केवल ये री मिलती है आपकी। तो देखा जाए इसका एग्जाम्पल पितृण क्या होगा? पितृण होगा और क्या होगा? मातृण होगा। पितृण होगा और मातृण होगा, तो यानी किसका ऋण है? पितृ में किसका ऋण है? पिता का ऋण है, और पिता का शुद्ध रूप क्या लिखा जाता है? पितृ लिखा जाता है। तो ये पितृ का ऋण है, किसका ऋण है? पितृ का। तो आप लिख दीजिए पितृ प्लस ऋण, और री का मेल आप करवा दीजिए किससे? री से, दीर्घ री बन जाएगा। अगला स्वरूप मातृण, ये माता का ऋण है और माता का स्वरूप जो शुद्ध लिखा जाता है वो मात्र ही लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? मात्र ही लिखा जाता है। तो इस तरह से पितृ हो गया और मातृण। आप जानते हैं री का मेल किससे दिखाएंगे आप? री से। री का मेल आप री से दिखाएंगे, ये बन जाएगा दीर्घ री। ऐसे आप दिखाएंगे री का मेल किससे? री से दिखाएंगे, ये आपका बन जाएगा क्या? दीर्घ री। अगर इस तरह से लगा हो दीर्घ री तो यह आपके कौन सी संधि हो जाएगी? दीर्घ स्वर संधि हो जाएगी। तो इस तरह से ये आपकी पहली संधि स्वर संधि हुई, जिसे हम दीर्घ स्वर संधि के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलिए अगली संधि की चर्चा करते हैं। अगली स्वर संधि जो हमारी है उसकी चर्चा हम करेंगे।
आप लोग कॉपी कलम लेके बैठा करिए, क्योंकि जितने अच्छे से आप साथ में शब्द को तोड़ते हुए चलेंगे उतने आसान रहेगा संधि पहचानना और संधि को तोड़ना। या आप स्क्रीनशॉट लेते चलिए, क्योंकि बाद में आप रिवाइज भी कर सकते हैं। चलिए, जो हमारी अगली संधि है वो आपकी होगी गुण स्वर संधि। कौन सी संधि होगी बच्चों? गुण स्वर संधि। गुण स्वर संधि। अब डायरेक्टली ऐसे समझ लीजिए, गुण स्वर संधि के लिए हमने वन प्लस टू बताया है। क्या बताया है? वन प्लस टू बताया है गुण स्वर संधि के लिए। तो याद करते चले रूल, वन प्लस टू, एक बार इसका मेल इससे पहला रूल, एक बार इसका मेल इससे दूसरा रूल, और एक बार इसका मेल इससे कौन सा रूल हो गया? तीसरा रूल हो गया। अर्थात गुण संधि के हमको कितने रूल पढ़ने हैं? तीन रूल पढ़ने हैं। और परिभाषा अगर आपको जाननी है तो आप कह सकते हैं, जब छोटा आ या बड़ा आ का मेल छोटी ई या बड़ी ई से हो तो ए बनता है, और जब छोटा आ या बड़ा आ का मेल छोटा ऊ या बड़ा ऊ से मिलता है तो ओ बनता है, और जब छोटा बड़ा आ का मेल री से होता है तो अर बनता है। आप वर्णमाला में पढ़ेंगे, वहां हमने पढ़ाया है संयुक्त स्वर, और वहां से आप पढ़ लीजिएगा कि इसको इसके मेल से क्या बनता है। तो सबसे पहला रूल, सबसे पहला रूल चलते हैं। सबसे पहला रूल ये होगा आपका, सबसे पहला रूल कि जब छोटा आ या बड़ा आ का मेल छोटी ई या बड़ी ई से होता है तो क्या बनता है बच्चे? ए बनता है, ए बनता है। अब इसी पे आधारित हमको एग्जाम्पल देखने हैं। चार कंडीशन इसकी भी है। छोटा आ का मेल ई से हो जाए तब भी ए बन जाए, छोटा आ का मेल बड़ी ई से हो जाए तब भी ए बन जाए, बड़ा आ का मेल छोटी ई से हो जाए तब भी ए बन जाए, और बड़ा आ का मेल बड़ी ई से हो जाए तब भी बच्चे क्या बन जाए? ए बन जाए। चलिए देखते हैं। पहला एग्जाम्पल इसका है दिनेश। पहला एग्जाम्पल होगा दिनेश होगा। दूसरा एग्जाम्पल होगा लंकेश्वर। क्या होगा? लंकेश्वर होगा। तीसरा एग्जाम्पल आपका होगा राकेश होगा। और जो चौथा एग्जाम्पल होगा वो आप लिख दीजिएगा सुरेश। बहुत सारे हो जाएंगे, ठीक। महेश, दिनेश, सुरेश, ये सब चीजें हैं, आप लिखते जाइएगा क्योंकि पहचान है। जब शब्द के मध्य में एक ही मात्रा, कल हमने बताया आपको, एक ही मात्रा नहीं एक मात्रा, एक मात्रा, तो जब एक मात्रा की अगर बात होगी तो आप कौन से संधि मानेंगे? कौन सी संधि मानेंगे आप? आप मानेंगे कि ये आपकी गुण स्वर संधि, एक मात्रा वाले सब गुण स्वर संधि। तो दिनेश भैया ये दिन के ईश हैं, किसके ईश हैं? दिन के। तो दिन का ईश कौन है? सूर्य। दिन का ईश कौन है? सूर्य है। तो इसलिए आप दिन को सही उचित लिखें, यानी शुद्ध लिखें दिन, क्योंकि पूर्व पद छोटा या बड़ा, छोटा से लिखेंगे तो दिन लिखा जाएगा, बड़ा से लिखेंगे तो क्या लिखा जाएगा? दिना लिखा जाएगा। तो दिना सही है कि दिन अच्छा लगेगा? दिन अच्छा लगेगा, यानी दिन और ईश हमने लिख के बताया है, या आप, आप भी जानते होंगे कि ईश इसी तरह से लिखा। तो दिन के ईश हैं, आधन ई का मेल मिल जाएगा, दिनेश होगा। भैया लंकेश्वर आ गए, कौन आ गया अब? लंकेश्वर। आप जानते इतनी बड़ी लंका थी और उस लंका का ईश्वर कौन था? रावण था। तो लंका का जो ईश्वर था वही लंकेश्वर है। तो पूर्व पद किसमें टूट जाएगा? लंका में टूट जाएगा। और जो दूसरा पद होगा बच्चे वो किसमें टूट जाएगा? ईश्वर में। ये लंका का ईश्वर है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? लंकेश्वर। यही एग्जाम्पल अगर लंकेश का होता तो लंका का ईश हो जाता, वो भी लंकेश हो जाता। अगला राकेश। राकेश बच्चे चंद्रमा की पर्यायवाची है। किसकी पर्यायवाची है? चंद्रमा की पर्यायवाची। अब वो क्या होता है? रात का ईश होता है। किसका? रात का। और रात की पर्यायवाची राका होती है। क्या? राका। कुछ बच्चे हैं इसे तोड़ते होंगे कि राक प्लस ईश, राक नहीं होता। राक वो, वो वाला हो जाएगा चट्टान वाला, तो चट्टान का ईश यहाँ कुछ नहीं। यहाँ राक अंग्रेजी वाला नहीं लिखना, यहाँ हिंदी में राका लिखना है। क्या लिखना है? राका। और राका के क्या है भैया? ईश है। राका के ईश। राका का मतलब रात होता है। राका का मतलब कौन होता है? रात होता है। तो रात का ईश क्या होता है बच्चे? चंद्रमा होता है। क्या होता है? चंद्रमा। अगला जो स्वरूप होगा बच्चे सुरेश। सुर का मतलब होता है देवता। सुर का मतलब क्या होता है? देवता।
और देवताओं का जो ईश होगा वो क्या होगा? सुरेश होगा। तो सुर का मतलब देखा जाए तो अगर पूर्व पद की अंतिम ध्वनि अंतिम ध्वनि को छोटा आ से तोड़ा जाए तो सुर बनेगा, और बड़ा आ से तोड़ा जाए तो सुरा बनेगा। बच्चे आप ही बताएंगे, आप ही बताइए, सुर अच्छा लग रहा है कि सुरा अच्छा लग रहा है? क्या अच्छा लग रहा है? यानी सुर अच्छा लग रहा है। सुर देवताओं की क्या है? पर्यायवाची है, इसलिए हम शुद्ध रूप में क्या लिखेंगे? सुर लिखेंगे। और अगर सुर के ईश हैं तो वो क्या है? सुरेश है। चलिए अपने रूल को चेक कर लीजिए, क्योंकि पूर्व पद की अंतिम ध्वनि क्या है? छोटा आ है, और अंतिम पद की पूर्व ध्वनि क्या है? बड़ी ई। आधन बड़ी ई बनेगा, क्या बन जाएगा? ए मिल जाएगा। क्या बनेगा? ए। सेम कंडीशन, पूर्व पद की अंतिम ध्वनि क्या है? बड़ा आ है, फिर क्या बनेगा बच्चे? बड़ी ई अंतिम पद की पूर्व ध्वनि, फिर ए ही बनेगा। फिर अगला स्वरूप, यहां पर भी पूर्व पद की अंतिम ध्वनि बड़ा आ और बड़ी ई, ये भी आपके क्या बनाएंगे? ए। ए का मतलब सिंगल मात्रा, सिंगल एक मात्रा, और ये छोटा आ और धन क्या? बड़ी ई, ये भी क्या बनाएंगे? ए ही बनाएंगे। ये आपके रूल है। इस तरह से ये आप जानेंगे कि ये गुण स्वर संधि का पहला रूल है कि जब शब्द के मध्य में आपकी एक मात्रा होगी, एक मात्रा, और किसी मतलब या शब्द के मध्य में आधा अक्षर नहीं होगा, तो अधिकतर जो हमारे शब्द मिलेंगे वो हमारे गुण स्वर संधि के ही उदाहरण होंगे। चलिए जो दूसरा रूल बनेगा, दूसरा रूल आधन उ का बन जाएगा। किसका बन जाएगा? आधन उ का। तो छोटा आ या बड़ा आ और धन छोटा उ या बड़ा उ। वर्णमाला में हमने बताया है संयुक्त स्वर आ और उ के मेल से क्या बनता है? ओ बनता है। क्या बनता है? ओ। एक मात्रा आई कि नहीं आई? एक मात्रा वाले सारे क्या होंगे? गुण स्वर संधि। चलिए इसके भी एग्जाम्पल देखते हैं। तो जो सबसे पहला एग्जाम्पल होगा वो हो जाएगा आपका भाग्योदय। क्या हो जाएगा? भाग्योदय। दूसरा हो जाएगा आपका सूर्योदय। तीसरा हो जाएगा आपका नवोदय। अगला हो जाएगा महोर्जा। अगला क्या हो जाएगा? महोर्जा। देखा जाए तो शब्द के मध्य में एक मात्रा है और ओ वाली लगी है, यानी भाग्योदय, सूर्योदय, नवोदय और महोर्जा। चलिए व्यवहारिक कैसे तोड़िएगा, दिमाग में अपने तोड़िएगा कि यहाँ किसका उदय है? भाग्य का उदय है। किसका उदय है? भाग्य का उदय है। तो आप जानते हैं भाग्य प्लस क्या होगा? उदय होगा। या आप लिख सकते हैं इस तरह से, भाग्य का उदय। भाग्य का क्या? उदय। इतना लिख लीजिए, विभक्त बीच से हटा दीजिए और बीच में क्या लगा दीजिए? प्लस। ये आपकी पहचान हो जाएगी। सूर्योदय किसका उदय है? सूर्य का क्या है? उदय है। सूर्य का उदय लिख दीजिए और का मिटा दीजिए और बीच में क्या लगा दीजिए। ऐसे नौ का मतलब नया, नवोदय। नौ का मतलब क्या होता है? नया। तो नौ लिखें कि नवा लिखें? नौ लिखते हैं और नौ उदय है, इसलिए इसे भी क्या कहा जाएगा? नवोदय। अगला ऊर्जा कैसी है? महोर्जा यानी महान ऊर्जा, तो महा से लिखा जाएगा। अब ऊर्जा आपको लिखना है कि छोटा ऊ से आप ऊर्जा लिखते हैं कि बड़ा ऊ से लिखते हैं, ध्यान में रखिएगा। ऊष्मा लिखेंगे बड़ा ऊ से और ऊर्जा लिखते हैं छोटा ऊ से। तो इस तरह से जो स्वरूप बनेगा वो आपका क्या हो जाएगा? महोर्जा। चेक कर लेते हैं रूल को कि भाग्य का उदय छोटा आधन छोटा ऊ, छोटा आधन छोटा ऊ बन जाएगा क्या? ओ। ये पहला स्वरूप है। ऐसे अंतिम पद क्या? पूर्व पद की अंतिम ध्वनि छोटा आ, इसको भी जल्दी से लिख लीजिए, छोटा आ धन छोटा ऊ, ओ बन जाएगा। और ये भी छोटा आ धन छोटा ऊ होगा, ओ बन जाएगा। और ये भी बड़ा आ धन छोटा ऊ होगा, ये भी क्या बन जाएगा बच्चे? क्या हो जाएगा? ओ बन जाएगा। तो इस तरह से देखा जाए ये आपका दूसरा रूल है। कौन सा रूल है? दूसरा रूल है। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इससे संबंधित जितने भी एग्जाम्पल हैं, जितने भी एग्जाम्पल हैं आप उनको करिएगा। और अगर कोई भी इससे संबंधित आपको अगर आज भी संधि ना समझ में आए तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, बताइएगा, बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाया जाएगा। क्योंकि एक क्लास इसकी हम डिस्कशन क्लास लेंगे और उसमें संधि से संबंधित आपके काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। तो अगर आप कमेंट बॉक्स में किए रहेंगे, कमेंट किए रहेंगे तो ध्यान रहेगा और वो आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो वहां पर सॉल्व की जाएगी। अगला तीसरा रूल बन जाएगा आपका, अब होगा आ और री का होगा तो क्या हो जाएगा? अर बनेगा। क्या बनेगा? अर बनेगा। ये हमारा तीसरा रूल होगा। गुणस्वर संधि ही है अभी। तीसरा रूल जल्दी से बताइएगा। तीसरा जो रूल होगा ये आपका होगा छोटा आ या बड़ा आ का प्लस री का होगा। ये तुरंत बनाएगा क्या? आर बनाएगा। ये कहीं आर नहीं बनाएगा, कहीं आर नहीं बनाएगा, हर जगह क्या बनाएगा? आर। जल्दी से इसकी एग्जाम्पल भी देख लीजिए। महर्षि, महर्षि है, देवर्षि है और क्या है? सप्तर्षि है। देखिए वैसे इसमें लग रहा कि ये गुण है, भाई महर्षि है तो गुण नहीं है, देवर्षि देव और ऋषि दोनों है, गुण है। सात ऋषि हैं तो आप जानते हैं गुण है कि नहीं है, यानी महा प्लस क्या हो जाएगा? ऋषि कैसा है? महान है, इसलिए इसे हम क्या कहेंगे? महर्षि कहेंगे। भाई देवता भी है यानी देव भी है और ऋषि भी है। देवर्षि किसे कहा जाता है बच्चे? नारद जी को कहा जाता है, नारद को भगवान भी कहा जाता है। अगला, कितने ऋषि हैं? सात ऋषि हैं, तो सात को शुद्ध रूप में सप्त लिखा जाता है और प्लस क्या होगा? ऋषि होगा। जल्दी से अपना रूल चेक कर लिए। देखिए पूर्व पद के अंतिम ध्वनि बड़ा आ और फिर री होगा तो आर कभी नहीं बनेगा, हमने बताया हमेशा आप क्या बनाएंगे? आर ही बनाएंगे, बड़ा आ और री से। अगला, पूर्व पद की अंतिम ध्वनि छोटा आ और अंतिम पद की पूर्व ध्वनि क्या होगी? री होगी। ये भी क्या बनेगा बच्चे? अर ही बनेगा। और सप्तर्षि में पूर्व पद की अंतिम ध्वनि छोटा आ होगा और फिर री होगा, ये बच्चे क्या होगा? अर। अर का भी एग्जाम्पल आप देख लिए। तो ये गुण संधि के कितने रूल? तीन। आप इतना जानिए, इतना जानते रहिए, कोई पूछे कि गुण संधि में कितने रूल हैं, आप बता सकते हैं कि वन प्लस टू गुण संधि होता है, यानी एक, दो और वही गिन के बता सकते हैं। चलिए अगली जो संधि हमारी, क्योंकि अब हमको वन प्लस टू से वन प्लस थ्री की तरफ बढ़ना है। किस तरफ बढ़ना है बच्चे? वन प्लस थ्री की तरफ बढ़ना है। कौन सी संधि होगी? वृद्ध स्वर संधि। क्योंकि अब पहले तो हम वन प्लस टू थे, अब वन प्लस क्या थ्री हो गए, यानी क्या एक से दो हो जाना। अगली संधि हमारी कौन सी संधि है? वृद्ध स्वर संधि। कौन सी संधि होगी? वृद्ध स्वर संधि होगी। और वृद्ध स्वर संधि के लिए हमने आपको बच्चे क्या बताया है? क्या बताया है? वन प्लस थ्री बताया है। तो वन प्लस थ्री वृद्ध संधि होगी, यानी वन प्लस थ्री देखिए एक बार इसका मेल इससे और एक बार इसका मेल इससे, कितनी बार इसका मेल हो रहा है? दो बार। कितनी बार? दो बार हो रहा है। और अगर दो बार हो रहा है तो रूल कितने? दो रूल। कितने रूल? दो। सबसे पहला रूल, सबसे पहला रूल देखा जाए तो आपका छोटा आ या बड़ा आ प्लस ए या ऐ आपका। ये भी संयुक्त स्वर में हमने पढ़ाया है कि इनका जब मेल होता है तो हमेशा ऐ बनता है। क्या बनता है? ऐ ही बनता है, यानी डबल मात्रा। ऐ का मतलब बता देते हैं क्या? डबल मात्रा, यानी अब डबल हो गया तो वृद्धि हो गई कि नहीं हो गई? परिभाषा अगर आप बताना चाहते, जानना चाहते हैं तो ध्यान में रखिएगा, जब छोटा का मेल बड़ा, सॉरी, जब छोटा बड़ा का मेल ए या ऐ से होता है तो ऐ बनता है, और जब छोटा बड़ा का मेल ओ या औ से होता है तो औ बनता है। ये इसकी परिभाषा है, ठीक। तो आप इतना जानिए, परिभाषा की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं, क्योंकि आपको संधि शब्द पहचानना कि किस संधि से है और इसका संधि विच्छेद क्या होगा। तो सबसे अब एग्जाम्पल इसका देखा जाए तो जो पहला एग्जाम्पल होगा हम लिख सकते हैं लोकैसरा। क्या लिख सकते हैं? लोकैसरा लिख सकते हैं, फिर मतैक लिख सकते हैं, फिर लिख सकते हैं एक कैक लिख सकते हैं, फिर अगला जो स्वरूप होगा वो लिख सकते हैं आप सदैव। देखिएगा सब डबल मात्रा, कितनी मात्रा? सब डबल मात्रा है। देखिए शब्द के मध्य में सब डबल मात्रा है, तो डबल एक से दो हो जाए क्या होगा? वृद्ध स्वर संधि होगा। चलिए पूर्व पद की अंतिम ध्वनि, भैया ये लोक ऐसड़ा है, लोक प्लस ऐसड़ा, ऐसड़ा का मतलब होता है रीति। क्या होता है बच्चे? रीति होता है। और आप जानते हैं ये संसार की क्या है? रीत। तो लोक लिखा जाए कि लोका? लोक लिखा जाए तो आप लिखते हैं लोक प्लस। अब ऐसा दो तरीके से, ऐसा दो तरीके से भाई, एक ए वाली ऐसना भी और एक ये वाली ऐसना भी। तो देखिए ऐसना दो तरीके से लिखा है। अब कौन सी ऐसना शुद्ध है ये आपको जानना पड़ेगा। तो थोड़ा अगर देखा जाए, अगर देखा जाए तो शुद्ध स्वरूप यही है। ये क्या है? लोक प्लस ऐसना। तो जल्दी से इसको मिटाया जाए ऐसना को, यानी ये वाली ऐसना आपकी सही होगी। अब देखा जाए तो लोक की ऐसना है, ये संसार की क्या है? रीत। लिख देते हैं कि यहाँ संसार की ये क्या है? रीत, ये आप ध्यान में रखिएगा। अगला मत एक की, अब देखिए मत प्लस एक की क्या हो जाएगा? मत। मता तो लिखा नहीं जाएगा, क्या लिखा जाएगा? मत, और मत प्लस एक के, यहाँ आपकी जो मात्रा होगी वो ऐ वाली होगी। क्या होगी? ऐ। मत प्लस एक की का मतलब होता है कथन, जैसा जैसा जिसका कथन हो। मत एक, मत के अनुसार कुछ कहना चाहिए भाई, जैसा मत हो उसके अनुसार।
एक एक में एक प्लस क्या होगा? एक होगा। अब आप तो इसको लिख ही लेंगे, एक प्लस एक ये आपका क्या हो जाएगा? एक एक हो जाएगा। और जो सदैव होगा वो हमें सदा क्या होगा? सदा, और सदा प्लस एव, यानी हमेशा जो इसका स्वरूप बनेगा क्या बन जाएगा? सदैव। यानी अब देखा जाए तो जल्दी से इसके रूल को देखा जाए तो पूर्व पद की अंतिम ध्वनि क्या? छोटा आ, और अंतिम पद की पूर्व ध्वनि क्या? ऐ। ये आपके बन जाएंगे क्या? ऐ। ये है हमारा रूल। देख लीजिए, आ और ए का मेल से ऐ बनता है, ऐसे मतैक्य का स्वरूप छोटा आ होगा और ऐ होगा, ये आपका क्या बन जाएगा? ऐ ही बनेगा। अगला स्वरूप यहाँ छोटा आ और ए होगा, ये भी आपका ए ही बनेगा। अगला स्वरूप देखा जाए, बड़ा आ और आपका ए होगा, ये भी आपका क्या बनेगा? ए ही बनेगा। ये आपका स्वरूप है। इस तरह से यानी हमने बताया इस एक का मतलब ही डबल मात्रा होता है, तो एक से दो हो जाना क्या कहलाएगा? वृद्धि कहलाएगा। क्या कहलाएगा? वृद्धि कहलाएगा। चलिए ये आपका पहला रूल हो गया। दूसरा रूल, इसका मेल इससे देखा जाए, इसका मेल इससे देखा जाए, तो दो दूसरा जो रूल होगा हमारा वो हो जाएगा इसका कि पूर्व पद छोटा आ या पूर्व पद बड़ा आ प्लस ओ हो या क्या हो, औ हो। ये भी संयुक्त स्वर में हमने आपको बताया, ये हमेशा क्या बनेगा? औ ही बनेगा। और औ का मतलब डबल मात्रा, यानी एक से दो क्या, कौन सी कितनी मात्रा? दो, एक से दो हो जाए वृद्धि हो जाएगी। तो इस तरह से ये दूसरा रूल है, इससे भी संबंधित हम एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहला जो एग्जाम्पल है वो आपका है, लिखा है महोच। जो दूसरा एग्जाम्पल बनेगा वो आपका बनेगा दंतोष्ठ। क्या बनेगा? दंतोष्ठ। और जो तीसरा एग्जाम्पल बनेगा वो आपका बनेगा बनौषधि। क्या बनेगा? बनौषधि बनेगा। तो इस तरह से देखा जाए तो महोज ये महान ओज है। ओज का मतलब यश और कीर्ति, तो महान ओज है, तो महा प्लस क्या लिखे हम? ओज लिखे। महा प्लस क्या लिख दें? ओज लिख दें, क्योंकि ओज नहीं लिखा जाए। ओज का मतलब यश होता है, कीर्ति, तो ये महोज हो जाएगा। और ये अपवाद के तौर पे पूछा जाता है आपसे, बहुत इंपॉर्टेंट है दंतोष्ठ। ये आपका होगा दंत और प्लस क्या हो जाएगा? ओष्ठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दंत प्लस ओष्ठ हो जाएगा और ये वन प्लस औषधि हो जाएगा। ध्यान में रखिएगा।
वन प्लस औषधि, वन प्लस औषधि, क्योंकि एक औषधि भी डबल मात्रा भी लगता है, वो आपका औषधि नहीं सही होता है। तो इस तरह से अगर देखा जाए महा प्लस ओज, दंत प्लस ओष्ठ और वन प्लस औषधि, ऐसे आप वनौषधि भी लिख सकते हैं, महौषधि भी लिख सकते हैं। तो अब जैसे जैसे डबल मात्रा वाले एग्जाम्पल मिलते चलें आप पढ़ते रहिएगा। तो इसका जो रूल चेक कर लेते हैं हम, पूर्व पद की अंतिम ध्वनि बड़ा आ और इसका स्वरूप किससे, ओ से। तो हमने आ और ओ का मेल आपको बताया कि ये क्या बनेगा, औ बनेगा। भाई आ और औ का मेल औ ही बनाएगा। अगला देखा जाए भाई दंतोष्ठ है, इसमें भी आ और ओ को का मेल आपको मिला, ये भी आपका क्या बनाया, आओ बना दिया। अगला स्वरूप वन प्लस औषध, पूर्व पद की अंतिम ध्वनि क्या होगी? भाई देखा जाए हमने बताया अगर पूर्व पद की अंतिम ध्वनि है तो इसके साथ ये व्यंजन है, क्या है व्यंजन, इसके साथ स्वर लगा है कि नहीं लगा। ऐसे वहां क्या लिखा, कारना लिख करके ना लिखा है तो ना के साथ स्वर लगा है कि नहीं, कौन सा स्वर लगा है, छोटा आ लगा है, यानी वन प्लस औषधि छोटा आ और प्लस क्या होगा, ओ होगा, ये भी आपका क्या बनाएगा, आओ बनाएगा। क्या बनाएगा, आओ बनाएगा। तो इस तरह से ये आपके वृद्ध संधि के कितने रूल हो गए, दो रूल हो गए। कितने रूल हो गए, दो, एक आधन ए का मेल और एक धन आधन ओ का मेल होगा। तो इस तरह से देखा जाए तो आज हमने आपको कितने संधियां बताई, स्वर संधि, तीन स्वर संधि बताई। सबसे पहली स्वर संधि थी आपकी दीर्घ स्वर संधि, और अगली थी गुण स्वर संधि, और अगली जो संधि थी वो हमारी कौन सी है, वृद्ध स्वर संधि। तो आज के लिए ही इतना ही। अगली क्लास में हम चर्चा करेंगे आपका कौन सी संधि, यण स्वर संधि चर्चा करेंगे, और आपकी यण, यण स्वर संधि और अयादि स्वर संधि की चर्चा करेंगे अगली क्लास में। और आप लोग भी थोड़ा सहयोग करिए और वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए, जिससे जितनी संख्या बढ़ेगी उतना हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और उतने अच्छी तरीके से हम अपने मैटर को और ज़्यादा विस्तृत आप तक पहुंचा पाएंगे। तो आपका सहयोग चाहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।